हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? अक्सर मैं आपके सामने नई नई जानकारी लाता रहता हूं, जो आप कमेंट करते हैं उन पर वीडियो जरूर बनाता हूं। वर्ग तीन के आपकी प्रिपरेशन चल रही है, उससे रिलेटेड छोटे छोटे जो कन्फ्यूजन होते हैं उन्हें दूर करने का पूरा प्रयास करता हूं। दोस्तों आज का ये कन्फ्यूजन है, एक बहन ने पूछा था कि सर ये बताएं कि हम टेस्ट सीरीज भी लगा रहे हैं, अपनी तैयारी भी कर रहे हैं, पाठ्यक्रम के अनुसार भी कंप्लीट करते चल रहे हैं, क्या उसमें से ही एग्जाम होगा, उससे बाहर तो कुछ नहीं आएगा, क्या एग्जाम इससे अलग तो नहीं हो जाएगा? तो ये डाउट्स अपने मन से हटा दें दोस्तों। सिलेबस है उसकी अकॉर्डिंग आपके एग्जाम होने हैं। सबसे पहले आपने सिलेबस पूरा कर लिया है, हंड्रेड परसेंट आपकी तैयारी बेस्ट है। इसके अलावा एक बात को ध्यान और रखें, जो भी आप टेस्ट लगा रहे हैं दोस्तों वो एक आपकी तैयारी के लिए बेटर बनाने में सहायक होता है, लेकिन ये ना सोचें कि इससे हटकर कुछ आ गया तो हम कैसे डील करेंगे। इससे हटकर आएगा ही आएगा। क्यों आएगा दोस्तों? क्योंकि कुछ क्वेश्चन जो होते हैं आपकी अवेयरनेस को टेस्ट करने के लिए वहीं की वहीं डिजाइन किए जाते हैं, जो आपको किसी भी बुक्स में नहीं मिलेंगे। ये आपकी जो आपने बी एड, डी एड या डी एल एड किया उसमें सीखा है, जो आपका अनुभव है उस पर बेस्ड होंगे दोस्तों। तो इससे घबराने की आवश्यकता नहीं है। जैसे कि आपको एक कार चलानी अच्छे से आ गई, खाली रोड पर आप कार चला रहे हो, फिर आपने भरी रोड पर कार चलाई, लेकिन कोई भी आपको ये नहीं बता सकता कि कहाँ से कौन किस दिशा से आपकी तरफ आ रहा है और आपको कब ब्रेक लगाना है, कब स्पीड बढ़ानी है। आपका एक्सपीरियंस यानी कि अनुभव आपको सिखाता है। तो ऐसा ही एग्जाम में होता है दोस्तों। आपने जो भी पढ़ाई की है वो आपके अनुभव में शामिल है। जो भी आपने अभी तक की पढ़ाई की है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपने पिछले एक साल से छह महीने से जो वर्ग तीन की तैयारी की है उसी के बेस पर ही आप जो है एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, नहीं। अभी तक आपने जो पढ़ाई की है, मैं बात कर रहा हूं कि प्राइमरी से लेकर ग्रेजुएशन तक और पोस्ट ग्रेजुएशन तक और बीएड हो या डीएड या डीएलएड उसके लेवल तक और विभिन्न कंपटीशन जो भी आपने दिए उससे संबंधित बुक्स पढ़ने के बाद जो आपका नॉलेज इकट्ठा हुआ है, जो आपका एक्सपीरियंस बना है, उस बेस्ड पर यदि आप उस एग्जाम में बैठोगे तो हंड्रेड परसेंट कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप उसे अनुभव के आधार पर हल कर लोगे। जो आपकी पढ़ाई होती है वो आपके एक्सपीरियंस को बढ़ाती है, वो आपके अनुभव को बढ़ाती है और कुछ क्वेश्चन उसी पर बेस्ड होते हैं। एक सामान्य इंसान से जो योग्यता की उम्मीद रखी जाती है, कई बार उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। हमें ये लगता है कि यार ये तो हमने पढ़ाई नहीं, ये तो हमारे सिलेबस से बाहर हो गया, ये तो हमारे किसी भी टेस्ट सीरीज जो हमने लगाई थी उसमें पूछा ही नहीं गया था। ऐसा नहीं है। वहां पर आपको ये देखना है कि ये किस बेस पर पूछ रहा है। आपकी जो एक नॉलेज होती है जहां पर रटने की आवश्यकता पड़ती है, सीखने की, समझने की, वो एक अलग होती है। उससे रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा ज्यादा आते हैं और आप उन्हें सही आंसर तक पहुंचाते हैं। लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो कि आपके एक्सपीरियंस पर बेस्ड होते हैं, उन्हें आपको वहीं पर हल करना है, अपने जो अंदर आत्मविश्वास है उसे बनाए रखना है और ये चीजें नहीं सोचनी है। और दोस्तों होता क्या है कि जब आप एग्जाम सेंटर जाते हो, हॉल में बैठते हो, तो वहाँ का जो माहौल होता है एक अलग बन जाता है दोस्तों।
एक आपके अंदर जो होता है, इसे से हम कहते हैं कि कॉन्फिडेंस वहां पर बनाकर रखना होता है दोस्तों, क्योंकि आप स्वयं देखें, आपने बहुत सारे एग्जाम दिए हैं, एग्जाम में कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको आते थे लेकिन आप सही से नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि एग्जाम का प्रेशर ज्यादा था। तो ये प्रेशर नहीं बढ़ने देना है। छोटा मोटा प्रेशर या छोट तो हर एक पर ही होता है। ऐसा कोई भी इंसान नहीं होगा जो एग्जाम में जाए और कहे मैं टेंशन फ्री था, मैं प्रेशर फ्री था, ऐसा कुछ भी नहीं है। हर एक इंसान टेंशन लेकर ही एग्जाम हॉल में जाता है कि मेरे एग्जाम कैसे सही होगा। लेकिन एग्जाम उन्हीं का सही होता है जिनकी लगातार प्रिपरेशन है और बहुत सारी चीजें जो उन्होंने अपने अनुभव से अर्जित कर रखी उसके बेस पर दोस्तों। तो ये बिल्कुल भी ना सोचें अपने मन में, आपकी प्रिपरेशन चल रही है तो आपके बेस्ट नंबर तो आने ही आने हैं। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आ जाते हैं जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो अपने जो एक्सपीरियंस है उसका वहां पर यूज करके उन्हें हल करना है। और वो क्वेश्चन बनाए भी इसलिए जाते हैं कि आप अपना एक्सपीरियंस जो है उसमें शेयर करो और बेस्ट नंबर लेके आओ और हंड्रेड परसेंट आप लाओगे। तो ये अपने मन में ना आने दें। लास्ट मोमेंट ये चल रहा है जो कि आपकी लास्ट पढ़ाई चल रही है, तो ऐसी कुछ भी चीज अपने मन में ना आए जो आपको नेगेटिविटी की तरफ ले जाए। हमें पॉजिटिव रहना है, अच्छे नंबर लाने, उसके बाद जो होगा वो देखा जाएगा। पहले अच्छे नंबर तो लाएं, फिर उसके बाद बहुत सारी चीजें आपके सामने आएंगी, उन्हें हम साथ में सॉल्व करेंगे। लेकिन अभी जो एग्जाम है, एग्जाम हॉल में आपको अकेले ही जाना है, अकेले ही एग्जाम देना है, अकेले ही उसे सॉल्व करना है। तो वहां पर तो atul kumar sharma की बेस्ट विशेष ही आपके साथ रहेंगी, बाकी की आपकी पढ़ाई, आपकी मेहनत वो आपको एक ऊंचे जो कहते हैं एक लक्ष्य तक पहुंचाई देगी। यकीन माने, उस पर पूरा भरोसा रखें, अपने आप पे, अपनी पढ़ाई पर हंड्रेड परसेंट भरोसा रखें, वो आपको कभी भी धोखा नहीं देगी। हंड्रेड परसेंट आपको सफलता की ओर ले जाएगी, ले जाएगी। ये मन में सोचकर तैयारी करें, हंड्रेड परसेंट आपको जॉब मिलेगी, मिलेगी। तो आपने इस वीडियो को देखने के लिए इतना समय निकाला, उसके लिए दिल से धन्यवाद।